हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ों के बारे में जिससे आपका किचन हमेशा साफ़ सुथरा रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं वो क्या है। खाना बनाने के बाद आप अपनी गैस को साफ़ तो सभी करते हैं, लेकिन हमेशा आप कोशिश करें कि आप थोड़ा सा साबुन लगा के तब उसको साफ़ करें, जिस पे उस पर कुछ मीठा डल गया हो या कुछ चिकनाई के दाग डल गए हो तो वो निकल जाए। तो इससे एक तो आपकी गैस भी चमकेगी, दूसरा चींटियाँ नहीं आएंगी या कॉकरोच वगैरह नहीं आएंगे, उन्हें कुछ खाने के लिए नहीं मिलेगा तो वो आएंगे ही नहीं। तो ये इम्पोर्टेंट टिप्स है आपकी रसोई के लिए, आपकी रसोई को हमेशा साफ़ सुथरा रखने के लिए। और ये आप साबुन लगा के आप चाहे तो आप इसे गिल्ले कपड़े से पूछ दें, नहीं तो आप एक सूखे कपड़े से अच्छे से साफ़ करें इसको, या पहले गिल्ले से फिर सूखे से। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ जिससे मेरी गैस स्टोव हमेशा क्लीन बना रहता है। तो ये पहला टिप है। और गैस के पीछे भी आप अच्छे से क्लीन करें, ऐसा नहीं है बस गैस का टॉप साफ़ कर दिया है तो हो गया। तो ये आप बहुत अच्छे से साफ़ करें तो इससे आपकी गैस हमेशा चमचमाती रहेगी। दूसरे नंबर पर आता है आपका काउंटर टॉप। जैसे गैस की सफाई इम्पोर्टेंट है, ऐसे ही काउंटर टॉप की भी, क्योंकि काउंटर टॉप पर भी हमारे से आटा गिर जाता है या खाने पीने की चीज़ें गिर जाती हैं। और गैस को उठा के भी आप बराबर साफ़ करें, बाकी सामान को उठा के भी चेक करें कि इनके पीछे कुछ है तो नहीं, कुछ खाने का सामान जिससे कॉकरोच या चींटियाँ आ जाएं, और इसे भी आप प्रॉपर क्लीन करें। इसी के साथ साथ आपको और भी अच्छा आपकी रसोई साफ़ सुथरी दिखेगी, जिससे आप खिड़कियां वगैरह हैं आपकी किचन में, उन पर भी आप साथ के साथ कपड़ा लगा दें। देखो ये जो हैंडल है इन पर भी मैं धूल जम जाती है तो प्रॉपर कपड़ा लगाती रहती हूँ, तो जिससे ये क्लीन बनी रहती है और मेरी किचन काफ़ी साफ़ सुथरी दिखाई देती है। नंबर तीन पे बात आती है किचन में यूज होने वाले सामान, जैसे ये वाइपर है, छोटा सा डस्टबिन है, तो इसको भी मैं प्रॉपर टाइम पे साफ़ करती हूँ। और ये सारा काम मैं रेनू के जाने के बाद करती हूँ, क्योंकि जब रेनू बर्तन वर्तन करके चले जाते हैं तो, लेकिन फाइनल टच जो होता है वो मुझे ही देना होता है किचन को। बर्तन वर्तन लगाने के बाद मैं बाकी सफाई सारी करती हूँ। और ऐसे ही है टैब, देखो टैब का कितना अहम रोल है हमारी किचन में, ये हमें पानी देती है बर्तन धोने के लिए, तो इन्हें भी साफ़ रखना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना साफ़ रखना हमें बर्तन इम्पोर्टेंट है। तो आप इन्हें भी प्रॉपर समय पे साफ़ करें। आप रोज़ नहीं कर सकते कोई बात नहीं, लेकिन हफ्ते में दो बार या हफ्ते में एक बार तो आप इसे अच्छे से क्लीन करें। ऐसे ही एक किनारे जो सिंक के किनारों पे पानी जम जाता है तो उसे भी आप प्रॉपर साफ़ करें, इससे आपकी किचन हमेशा चमकती हुई दिखाई देगी आपको। ये अच्छे से रगड़ के अरे अभी रेनू बर्तन वर्तन करके चली गई थी, उसके बाद का काम है मेरा। ये मैं तीन चार दिन में मतलब ये गैस वगैरह तो डेली साफ़ होती है और सिंक भी साफ़ होती है, लेकिन टैप होगी, डस्टबिन होगी, वाइपर हो गया, ये सब मैं तीन चार दिन में एक बार अच्छे से साफ़ करती हूँ ताकि जिससे गंदे ना लगें। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी किचन हमेशा साफ़ ही दिखाई देगी आपको, गंदगी दिखाई नहीं देगी और आपके घर में जो कीड़े वगैरह है या सिंक से बदबू आती है, ये सब परेशानी आपको नहीं झेलनी पड़ेंगी। तो ऐसे ही आप इन्हें अच्छे से साफ़ करके और रनिंग वाटर से इसे अच्छे से धो दें। देखो जैसे मैं करती हूँ, करते तो सभी हैं, ऐसा नहीं है कि मैं ही करती हूँ, सभी करते हैं, लेकिन मैं कैसे करती हूँ तो बस मैं ये बता रही थी आपको। तो आप भी ऐसे ही करें तो इससे आपकी किचन हमेशा क्लीन बनी रहेगी प्रॉपर। देखो कितनी चमक गई है सिंक और टाइल्स वगैरह सब। और इसको यहाँ मैं हैंग कर दूँगी, पानी भी टपक जाएगा। डस्टबिन भी देखो साफ़ ही रहती है, क्योंकि प्रॉपर क्लीन होती है तो साफ़ ही होती है। अब ये एक टिप ये है, हम सब्ज़ी छिलते हैं और सब्जियों के छिलके ऐसे ही काउंटर टॉप पे डाल देते हैं, जिससे काउंटर टॉप पे मट्टी और निशान पड़ जाते हैं। तो ऐसा ना करें, एक पेपर लें, पेपर का टुकड़ा, नीचे पेपर का टुकड़ा बिछाएं। आप जब भी आपको सब्ज़ी छिलनी हो तो उसके ऊपर आप रख के सब्ज़ी छिलें इस तरह, तो आपकी का काउंटर टॉप गंदा नहीं होगा और आपको एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी किचन को साफ़ करने के लिए। तो इस तरह आप अपना ये टाइम भी बचा सकते हैं और अपना काउंटर टॉप भी। और ये पेपर उठाओ ऐसे और इसको डस्टबिन में थ्रो कर दो। तो और ऐसा मैं पेपर के पीस करके ऐसे साइड की जेब में रख लेती हूँ। फ्रिज के यहाँ पे जो हैंग कर रखा है मैंने इसके साइड की जेब में, उसमें रखे रहते हैं। अब ये जब हमने सब्ज़ी काटी है तो इसके बाद ये चाकू जो हमारे होते हैं इन्हें एज it is ना रखें कि भाई गंदे हैं, गंदे ही आपने उठा कर रख दिए। इन्हें भी प्रॉपर क्लीन करना इम्पोर्टेंट है, नहीं तो चाकू आपने देखे होंगे बहुत काले काले से हो जाते हैं, निशान पड़ जाते हैं, वो अच्छे नहीं लगते और उनमें बीमारी भी आ जाती है क्योंकि उनमें कीटाणु पनप जाते हैं। तो जब आप नेक्स्ट टाइम कुछ काटेंगे तो वो ख-, वो ख़राब हो जाएगी चीज़ उससे। तो ऐसे ही इन्हें भी आप धो के प्रॉपर टांग दें, जब सूख जाए तब इन्हें आप वहाँ रखें जहाँ आप अपने चाकुओं को रखते हैं। तो ये मैंने धो के यहाँ टांग दिए हैं, जब सूख जाएंगे मैं इन्हें यहाँ से हटा लूँगी। अब बात आती है ये हमारा जो बर्तन मांजने वाला साबुन है, इसे रखने वाले इसकी डब्बे की। आपने देखा होगा कईयों के डब्बे किनारों से बहुत ज़्यादा गंदे रहते हैं, तो वो देखने में भी ऐसा लगता है अरे इतने गंदे उससे कैसे बर्तन। तो आप इसे ऐसे थोड़ा साफ़ करके और एक सूखे कपड़े से ऐसे साफ़ कर दें चारों तरफ से। देखो मेरा ये ज़्यादा गंदा नहीं है क्योंकि मैं प्रॉपर क्लीन करती हूँ इसको, लेकिन फिर भी मैंने आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा क्लीन करके आपको दिखाया है।
तो आप इस तरह से भी क्लीन करके रख सकते हैं, इससे भी काफ़ी साफ़ सुथरा। अब आई बारी इनकी जूनों की, जिनसे हम बाकी सारी चीज़ें हमने टैप वगैरह साफ़ करी है। इन्हें भी हमें प्रॉपर धो के निचोड़ के रखना है। इन्हें भी ऐसे ही ना रखें, क्योंकि साबुन लगा के अगर जूना हम रख देते हैं तो उसमें बदबू हो जाती है। तो आप इसे अच्छे से निचोड़ के इस तरह तब रखें। और इसे कभी भी साबुन वाले डब्बे में नहीं रखना चाहिए, इसमें नहीं रखना चाहिए कभी भी, क्योंकि ये साबुन और गल जाएगी। मैंने ये एक टोकरी छोटी सी हैंग कर रखी है, तो मैं सारे जूने इसमें रखती हूँ। इनमें जो एक्स्ट्रा पानी होता है नीचे से टपक जाता है यहाँ से, तो वहाँ रखे रखे सूख भी जाते हैं। यहीं स्टील वाला जूना रहता है, यहीं बर्तन मांजने वाला, सब जूने यहीं रहते हैं। अब देखो ये डस्टिंग, आप कितनी भी डस्टिंग कर लो घर में, रोज़ डेली का डेली डस्ट आ ही जाता है। अभी देखो ये एक मैंने नैपकिन लिया है। नैपकिन मैंने इसलिए लिया क्योंकि किचन में ना सब्जी छोंकते हैं तो थोड़ा सा ग्रीसी सा हो जाता है, तो पेपर से ना जो थोड़ा बहुत ऑयल होता है, कुछ होता है, वो इजीली निकल जाता है और कपड़े से इतना इजी नहीं निकलता, पेपर सोख लेता है ऑयल को। तो इसलिए मैं एक नैपकिन ले लूँगी और इससे अच्छे से पूरा इसको क्लीन कर दूँगी। तो इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था, लेकिन अगर हम डेली बेसिस पे हम इसको क्लीन करेंगे तो ये हमेशा ही हमारे चमकते हुए रहेंगे। देखो ये जो हमें खाना बनाती हूँ, ये स्लैब बिल्कुल उसके ऊपर है, किचन के ऊपर। जब भी मैं सब्जी छोंकती हूँ उस पर इतना ग्रीस आ जाता है, देखो आप कितना। तो इसे भी मुझे डेली ही प्रॉपर क्लीन करना पड़ता है। और इसे क्लीन करने से ये रखा हुआ मतलब सामान यहाँ मैंने सजा रखा है, अगर क्लीन रहेगा तो ही अच्छा लगेगा। अगर मैं इसे ग्रीसी ही ऐसे ही छोड़ दूँगी तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, देखने वाले भी ये कहेंगे रखने का शौक़ है, सफाई का शौक़ है नहीं। तो इसलिए इसे भी मैं प्रॉपर क्लीन करती हूँ। इसे क्लीन करने से बेनिफिट ये होता है क्योंकि हमारा किचन हमेशा ही क्लीन रहता है। तो ऐसे ही देखो, देख रहे हैं आप कितना ऑयल है। और आप, मैंने ये आज क्लीन किया है, ये नेक्स्ट डे फिर ऐसा ही हो जाता है। मुझे प्रॉपर डेली ही इसको क्लीन करना पड़ता है। तो आप भी अगर आपको भी, आप अपनी रसोई में आपने भी कुछ सजा रखा है इस तरह, तो आप उसे क्लीन करके रखें, क्योंकि साफ़ सुथरा घर ही अच्छा लगता है। और जो ये जो सामान मैंने इस पर सजा रखे इन पर भी ग्रीस आ जाता है हल्का हल्का, तो मैं एक नैपकिन ले लूँगी और उन्हें भी ऐसे कपड़े से पोंछ दूँगी, क्योंकि डेली बेसिस पे इनको सर्फ से धोना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसलिए मैं इनको ऐसे ही पेपर नैपकिन से अच्छे से पोंछ दूँगी सबको। जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, मतलब मुझे रोज़ चाहिए ही चाहिए, वो मैंने इस पर रख रखी हैं।
तो इसलिए ये सब चीज़ें यहाँ रहती हैं, क्योंकि सामने रहती हैं और हैंडी रहती है लेने में। यही ये है मैं ग्रीन टी, जो मैं ग्रीन टी लेती हूँ उसका डब्बा। देखो इन पे कितना ग्रीस था, देखो दिखाई नहीं दे रहा था, देखो पर गंदगी कितनी हो जाती है। तो ऐसे ही ना मैं साफ़ करके वापस लगा दूँगी और ये एकदम चमक गए हैं। बस मुझे पाँच मिनट लगे हैं ये सब करने में और ये एकदम क्लीन हो गया है। तो आप भी ऐसे ही अपनी किचन को चमका सकते हैं थोड़ी सी मेहनत करके। अब आई बात बारी मसालदानी की। आपने देखा होगा कई बार मसालदानी बहुत गंदी होती है कुछ लोगों की। मैं ये नहीं कह रही कि आपकी है, लेकिन हाँ मैंने देखा है बहुत ज़्यादा गंदी होती है। तो आप इस तरह एक नैपकिन ले लें, सूखा कपड़ा भी ले सकते हैं। ऐसा मैं इसे प्रॉपर क्लीन करती रहती हूँ हर दूसरे तीसरे दिन, लेकिन फिर भी मसाले थोड़े इधर उधर हो ही जाते हैं। जब सब्जी में डालते हैं तो कुछ बिखर गया, कुछ हो गया। देखो अभी भी इसमें हो रखे हैं, लेकिन उतनी गंदी नहीं है कि भाई बहुत गंदी हो रही है, लेकिन थोड़ा बहुत तो आप फिल कर रहे हो कटोरियों को तो भी बिखर जाता है। तो आप इतना इजी होता है इसको साफ़ करना। ऐसे ज़रा सा मैंने इसमें पानी छिड़का और एक सूखे नैपकिन से इसको अच्छे से क्लीन कर दिया। मुझे इसमें साबुन वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि मसालदानी हमेशा क्लीन ही रहती है मेरी, कोई ज़्यादा गंदी नहीं होती, लेकिन मैं प्रॉपर टाइम पे इसको क्लीन करती रहती हूँ। ऐसे बस कटोरियाँ बाहर रखी और ये जब सामान ख़त्म हो जाता है तो कटोरियाँ साफ़ भी कर देती हूँ। और ये छोटी छोटी डब्बियाँ हैं जिसमें मैंने हींग पाउडर रख रखा है और सौंठ पाउडर रख रखा है। इन्हें भी मैं, क्योंकि जब हम खाना बनाते तो हाथ लग ही जाते हैं, तो इन्हें भी मैं प्रॉपर क्लीन करके रख, देखो थोड़ी सी मेहनत और एक ये हमारा बिल्कुल साफ़ हो गया है। ठीक है, अब बारी आती है हमारे घर में रबड़, मतलब कुछ दही मंगाई या दूध मंगाया, कुछ और सामान मंगाया है, तो ये हमारे घर में इकट्ठा हो जाती हैं बहुत सारी रबड़। इन्हें फेंके नहीं, इकट्ठा कर लें, ऐसे किसी कटोरी में रख लें। और अगर कटोरी में आप नहीं रखना चाहते कि भाई ये नहीं करते, तो हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें हम चीज़ें स्टोर कर लेते हैं। ऐसे रख सकते हैं आप कटोरी में रख के, नहीं तो इस तरह के बैग वगैरह पड़े रहते हैं पर्स हमारे घर में, ये सभी के घर में मिल जाएंगे। आप इसमें करके ही ना रख सकते हैं अपनी किचन में कहीं भी, जब आपको ज़रूरत हो इसमें से ले लें। तो चलिए, thank you देखने के लिए, धन्यवाद।